ओम शांति। आज आपके हम तीन सौ बासठवें दिन के और तीन सौ तिरसठवें दिन के ईश्वर वरदान, दो वरदानों के बारे में चर्चा करेंगे। आप सबको स्वागत है आपके YouTube channel seek the soul the truth lies within में है। और देखें, परमात्मा ने कल का वरदान क्या कहा था? परमात्मा कहते हैं, अपनी शक्तिशाली मनसा शक्ति व शुभ भावना द्वारा, अपनी शक्तिशाली मनसा शक्ति, माइंड की जो शक्ति हमारी, वह शुभ भावना द्वारा बेहद सेवा करने वाले विश्व परिवर्तक भवा। हद की सेवा हो गई कि हमने धन दे दिया किसी को किसी को रोटी का कपड़ा मकान दे दिया तो वो एक होगी हद की सेवा। बेहद की सेवा होती है कि आप पूरी दुनिया के लिए आप शुभ भावना, शुभकामना रखें। तो देखें, विस्तार में परमात्मा कहते क्या हैं, विश्व परिवर्तन के लिए अगर हम सोचें कि हमारा घर परिवार ही सुखी रहे आजू बाजू किसने क्या लिया हुआ है, मुझे कुछ लेना देना नहीं आजू बाजू क्या हो रहा है तो परमात्मा कहते हैं कि ऐसे करते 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 एक दिन ऐसा होगा कि चारों तरफ़ आपके दुखी दुख होगा तो आप स्वयं कैसे सुखी रह सकते हो? तो इसके लिए हमें मेहनत करनी है कि हम अपने घर परिवार के बाहर भी देखना शुरू करें, बाहर भी मदद करना शुरू करें, और वो भी बेहद की सेवा नहीं, बेहद की सेवा करें। तो विश्व परिवर्तन के लिए सूक्ष्म शक्तिशाली स्थिति वाली आत्माएँ चाहिए, जो कि इनका माइंड इतना पावरफुल हो। स्थूल शक्ति वाली नहीं, बाहुबल वाली नहीं, लेकिन सूक्ष्म शक्तिशाली स्थिति वाली, मतलब कि जिसके मन में बिल्कुल सूक्ष्म शक्तिशाली ताकतवर संकल्प हों और वो संकल्पों से ही पूरी सृष्टि को, सारी आत्माओं को मदद करे। जो अपनी वृत्ति द्वारा, श्रेष्ठ संकल्प द्वारा, वृत्ति मतलब एटीट्यूड द्वारा, श्रेष्ठ संकल्प मतलब कि ऊँचे प्योर थॉट्स द्वारा अनेक आत्माओं को परिवर्तन कर सकें। आप घर में ही बैठे बैठे MEDITATION के द्वारा हजारों किलोमीटर दूर बैठे हुई किसी भी देश की आत्माओं को आप सुख शांति की वाइब्रेशंस भेज सकते हैं, ताकि उनके मन के अंदर सुकून आए, उनको उनको जो जिस दुविधा में फंसे हुए हैं, जिस प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं, चाहे वो कैलामिटीज़ हो रही हों, उनके उपद्रव हो रहे हों आजू बाजू, लेकिन उसमें भी उनको शांति और सुख की जब वाइब्रेशन मिलती है तो वो उसमें भी प्रॉब्लम्स में से भी उभर करके बाहर निकल आ पाते हैं। उनका दिमाग और बुद्धि काम करनी शुरू कर देती है, नहीं तो हलचल में रह करके वो और ही विनाश और सत्यानाश करना शुरू कर देते हैं। तो परमात्मा कहते हैं इसलिए कौन से सूक्ष्म संकल्प करने वाली आत्माएँ चाहिए। बेहद की सेवा शक्तिशाली मनसा शक्ति द्वारा, शुभ भावना और शुभ कामना द्वारा होती है। आप यहाँ बैठे हुए हैं, कहीं वॉर चल रही है, कहीं पे लड़ाई झगड़ा चल रहा है, कहीं पे सुनामी आ रहा है, कहीं पे अर्थक्वेक हो रहा है, आप यहाँ बैठे बैठे ही उन आत्माओं को आप प्रेम, शांति, सुख की वाइब्रेशन, शुभ भावना, शुभ कामना से भेज सकते हैं और उसका असर होता ही है। उनको, उनके मन में वो टचिंग आएगी, उनके भावनाएँ जो उथल पुथल हुई हुई हैं वो थोड़ी सी शांत शीतल हो जाएँगी और वो जिस प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं उससे वो निकल पाएँगे आपकी शुभ भावना, शुभ कामना की वजह से, क्योंकि हम सब आत्माएँ जुड़ी हुई हैं, आप माने या ना माने। जैसे कि इंटरनेट जुड़ा हुआ है, वैसे ही हम सारी आत्माएँ एक एक आत्मा जुड़ी हुई है। आज दुनिया फेसबुक के द्वारा जुड़ी है, ट्विटर के द्वारा जुड़ी है, इंस्टाग्राम के द्वारा जुड़ी है, लेकिन वो जो जोड़ है वो हमें आँखों से दिखता नहीं है ना। उसी तरीके से हम आत्माओं को भी एक सूक्ष्म जोड़ होता है जो कि संकल्पों की वाइब्रेशन से जुड़ा होता है। वो तारे होती हैं जो कि बहुत सूक्ष्म होती हैं। हम यहाँ पे किसी के बारे में बुरा सोचें, उस तक वो वाइब्रेशन पहुँचती हैं। अगर हज़ार लोग उसके बारे में बुरा सोचें तो उसको बददुआएं मिलती ही हैं। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं तो सिर्फ स्वयं के प्रति भावुक नहीं, लेकिन औरों को भी शुभ भावना, शुभ कामना द्वारा परिवर्तित करो। ये नहीं कि सिर्फ अपने लिए ही करना है, मैं ठीक रहूं, मेरे परिवार ठीक रहे, मेरे बच्चे ठीक रहे, मेरा हस्बैंड वाइफ ठीक रहे, वो नहीं। परमात्मा कहते हैं सारी दुनिया को परिवार मानो। अगर चारों तरफ कीचड़ होगा तो आपके लिए भी रहना मुश्किल हो जाएगा, बदबू आएगी। इसलिए चारों तरफ सुख शांति फैले, ये सोचो आप, ताकि आपके लिए भी दुनिया अच्छी बनना शुरू हो। सिर्फ मेरा घर अच्छा हो, बाकी इधर उधर जो भी हो मुझे क्या लेना देना, वो वृत्ति अच्छी नहीं है, वो एटीट्यूड अच्छा नहीं परमात्मा के हिसाब से। उसको फिर परमात्मा के भी वरदान उसको प्राप्त नहीं होते, परमात्मा से भी उसको सुख शांति परमात्मा प्राप्त नहीं होती, क्योंकि उसने अपने मन बुद्धि को हद में डाल करके लॉक कर दिया है। बेहद की सेवा व विश्व प्रति सेवा बैलेंस वाली आत्माएँ कर सकती हैं। बेहद की सेवा, हद की मतलब घर का ही सोचा, बेहद की सोचा मतलब पूरे विश्व का सोचा। बेहद की सेवा व विश्व प्रति सेवा, सारे विश्व प्रति सेवा बैलेंस वाली आत्माएँ कर सकती हैं। अपना भी बैलेंस, अपने घर का भी संभाला और बाहर का भी संभाला, अपने मनोस्थिति भी संभाली और बाहर के लिए भी हमने शुभ भावना शुभ कामना करी। खुद ही अगर हम फंसे हुए हैं अपनी प्रॉब्लम्स में, दुखी आई दुखा रहे हैं, दुखी दुखी रहते हैं, कंप्लेन करते रहते हैं दिन भर, तो परमात्मा कहते हैं तुम औरों की फिर क्या भलाई करोगे। तो इसलिए स्वयं का भी बैलेंस, फिर औरों के लिए भी सेवा। तो भावना और ज्ञान, स्नेह और योग के बैलेंस द्वारा विश्व परिवर्तक बनो। भावना और ज्ञान, भावना भी हो लेकिन ज्ञान ना हो, करना कैसे है? ज्ञान हो लेकिन भावना ही ना हो औरों के प्रति अच्छी, तो उससे भी कोई बैलेंस नहीं हुआ। स्नेह और योग, स्नेह हो लेकिन सिर्फ अपने प्रति ही स्नेह हो, अपने आजू बाजू जो रहते हैं जान पहचान वाले सिर्फ उनके लिए ही स्नेह हो, तो फिर योग करेंगे तो फिर उन्हीं के लिए करेंगे, फिर बाकियों के लिए क्या करेंगे? तो परमात्मा कहते हैं वो बैलेंस नहीं हुआ। फिर अपने लिए भी औरों के लिए भी स्नेह हो, तो ये बैलेंस करेंगे तब जा कर के हम परमात्मा के साथ मिलकर के सेवा कर पाएँगे विश्व की। तो ये है आपका ईश्वरीय वरदान। और अब आप सुनेंगे अगला वरदान जो कि है आपका तीन सौ तिरसठवें दिन का ईश्वरीय वरदान। इसके बाद ही इसके साथ में ओम शांति।